हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल मैथमेटिगल पार्ट शाला में तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं आपको सी यू सैट 2019 से रिलेटेड सारी इंफोर्मेशन प्रवाइड करूंगा कि क्या हमारा स्लेबस होता है क्या हमारी इलिजिबिलिटी होती है और नंबर ओफ सीट के बारे में आइडिया दूँगा और पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज के नेम्स आपको बताऊंगा और किस तरीके का पेपर होता है कितने नंबर ओफ कुश्चन होता है कितनी नेगेटिव मार्किंग होती है और सिलेबस के बारे में मतलब यह सारी बात है मैं इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करूंगा तो फ्रेंट्स सबसे पहली बात कि जो से 2019 एक्जाम फॉर्म बरने के जो हमारा लास्ट डेट है वह आपका 13 अप्रेल यानि कि आप 13 अप्रेल तक इसका फॉर्म फिल कर सक स्टार्ट हो चुके है और इसकी जो एक्जाम डेटा फ्रेंट्स वह है 25 और 26 में मतलब इन दौनों डेट्स के बीच ही सारे एंट्रेंस एक्जाम होने हैं जो भी स्यू सेट के हैं तो फ्रेंट्स मैं बात करूंगा आपको MSC एंट्रेंस मैथमेटिक्स के लिए तो स्यू स है फ्रेंट्स आपका integrated MSC बीड़ का एक्जाम तो उसमें आपको MSC के साथ साथ बीड़ भी करवा ही जाती है और वो तीन साल का कोर्स होता है और दोनों का जो पेपर होता है वो कॉमन पेपर होता है बस इन दोनों की cut-offs अलग होती है तो आप फॉर्म भरते समय इस बात का ध्यान रखें कि आप अगर आप MSC बीड़ में interested हो तो आप वह भी फिल कर सकते हो फ्रेंट्स अब उसके बाद मैं बात करूं फ्रेंट्स कि क्या हमारी eligibility है तो अगर आप MSC मैस में करना चाहते हो या फिर MSC बीड मैस में admission लेना चाहते हो तो आपको 50% मार्ग से यह आपकी participating universities का तो Central University of आंधर प्रदेश, गुजरात, सिल्चर, हरियाणा, जंबू, जारखन, करनाटका, कश्मीर, तमिलनाडू, साउथ बिहार, बिहार, पंजाब, केरला, राइस्तान मतलब यह सारी Central University इसके अंदर पाठ लेंगी तो जो MSC बीड का कोर्स है फ्रेंट्स वह Central University of रा आपको सबसे टॉप की University बताऊं तो Central University of राजिस्तान मतलब वहां के टीचर्स की आप प्रोफाइल देखोगे ना फ्रेंट्स जो मैच डिपार्टमेंट है तो आप आओगे कि मतलब बहुत ही अच्छी faculty है और आप वहां से अगर MSC में admission लेते हो तो आपको मतलब academic से related कोई भी problem नहीं होने वाली और वहां पर research वर्क भी बहुत अच्छा चलता है मतलब बहुत सारे एरियास जैसे complex analysis operations research तो मतलब आप अगर इंट्रेस्टेड हो इन सारे fields में तो Central University of राहिस्तान आपके लिए अच्छा प्लेस है अब मैं बात करूं friends syllabus की number of seats की और paper किस तरीके से syllabus देख सकते हैं मैं आपको important important जो topics हैं उनके नाम बता देता हूं तो algebra पूछा जाता है सबसे पहले तो algebra मतलब modern algebra and जो आपका linear algebra modern algebra के अंदर ring theory भी पूछी जाती है मतलब surface level से पूछी जाती है क्योंकि आपके पास दो घंटे का time होता है exam में और आपके पास number of questions होते हैं 100 यानि दो घंटे में आपको 100 question करने 75 question आपके BSc mathematics level के होते हैं और 25 questions होते हैं वो हमारे English general awareness और mathematical aptitude के होते हैं और correct answer के लिए आपको एक number मिलता है और अगर आप incorrect करते हो तो आपका one by four extra deduct कर लिया जाता है यानि कि minus 0.25 आपको reward किये जाते हैं तो friends तो जो हमारा यह 75 questions है जिसमें mathematics पूछी जाती है BSc level की उसके अंदर यह सारे topics हैं अभी मैं आपको one by one in अभी का idea दूंगा तो यह सब हमारे crash course में चल रहे है friends तो वहाँ पर आपको मतलब सारे topics schedule wise पढ़ाई जाएंगे अच्छे से आपको notes बनवाई जाएंगे और मतलब previous year question सब कुछ हमारा crash course में चल रहा है और उसके अलावा friends यह जो हमारा 25 question वाला portion होता है यह भी exam में मतलब important portion होता है तो इसके लिए भी हमारे पास special faculty हैं तो वो दो या तीन दिन का time लेके आपको इसके वारे में idea दे देंगे ताकि आप यहां से भी questions attempt कर लो तो हमें बात कर रहा था syllabus की तो syllabus में अगली बात करूं मैं real analysis real analysis sequences and series point set topology function of one variable और function of several variable जितना jam में उतना ही cu set में पूछा जाता है ठीक है integral calculus vector calculus और differential equation differential में भी केवल ordinary differential equation तो यह स है integral vector differential equation उसके बाद जो नया है friends cu set के अंदर वो है complex analysis and linear programming तो complex analysis central universities में BST में बहुत अच्छा पढ़ाया जाता है और linear programming यह भी वहां बहुत अच्छा पढ़ाया जाता है और वहां की faculty पेपर बनाती हैं तो इन दोना topics से मतलब अच्छे questions आने के chances रहते हैं friends आपको अगर details ल और exam में मतलब question ऐसा पूछा जाता है कि आप एक या दो मिनिट के अंदर attempt कर जाओ क्योंकि LPP में आप देखोगे कि जो questions होते हैं बहुत बड़े होते हैं lengthy calculations होती हैं लेकिन आपको इतना पढ़ा दिया जाएगा conceptually कि मतलब आप exam में question आराम से attempt कर दोगे अब जो friends मैं जो next topic start करूँगा crash course के अंदर वो linear programming start करूँगा तो यह मतलब सबके लिए होगा इसमें maximum number of video सबके लिए होगी चाहे वो हमारा crash course का member है या फिर नहीं है उसके बाद friends मैं बात करूँ number of seats की तो number of seats यह हर universities में अलग-अलग होती हैं तो Central University of Rajasthan के बारे मैं मैं अगर आपको सब्सक्राइब के लिए तो 15 to 20 अगर आपकी टोटल number of seats है msc match के लिए तो उसमें से 10 के about general की होंगी और इसी तरीके से integrated msc beard में भी 10 के about general की होंगी अब मैं बात करूं friends आपको कितने marks लाने अगर आप वो cut-off के लिए करनी है last year क्या cut-off रही थी और इस बार क्या cut-off हो सकती है तो friends 100 number का paper होता है last year general में जिसके 54 या 55 प्लस थे उसको admission मिल गया था integrated msc beard में भी मिल गया था और msc mathematics में भी मिल गया था तो कई universities का मतलब integrated msc math ही होता है और कुछ-कुछ का ही msc beard mathematics है तो वह आप देख सकते हो वह आपको हर किसी की site होल के देखना पड़ेगा जैसे Central University of Haryana आप टाइप करो Google पे वहाँ academic program देखो और वहाँ जाके number of seats eligibility सारी देखो क्योंकि मैं one by one सबकी तो बता नहीं सकता friends क्यो eligibility तो यही है तो उसके बाद number of seats का भी मैं आपको idea दू तो 15 to 20 ही है मतलब बाहर जगे और केवल राइस्तान में मतलब integrated msc beard mathematics का प्रोग्रामेट ही है तो यह तो बात ही number of seats की हाँ अब cut-off की बात तो general के लिए मैं आपको बदा रहा था 54 marks और OBC के लिए about 51 50 के आसपास paper सब easy आता है surface level से पूछा जाता है कुछ कुछ question जरूर बहुत अच्छे होते हैं वह rank 1 rank 2 rank 3 rank 4 decide करते हैं तो वह questions पी आपको करवाए जाएंगे और मैं आपको suggest करूंगा कि आप previous two years के paper भी solve करके जाएं तो वह सब papers group में हम send कर देंगे और assignment वगेरा वह सब मतलब आपका process च तो आपके भी चल रहे हैं तो आपके साथ जो students paper देंगे उनके भी semester exams ही चल रहे हैं तो ज्यादा problem लेने की बात नहीं है और जो कुछ students repeaters होते हैं तो उनको भी मतलब बहुत सारे exams की तयारी करनी होती है तो आप बिल्गुल free mind होके तयारी easy है और मतलब आपका result बहुत marks थे तो उसने maximum number of questions 75 में से सही किये थे और friends जिसकी rank 3rd थी I think उसके 62 के about marks थे 67 के आस पास थे friends 62 और 67 के बीच में थे तो यह सब मतलब यह टॉपर्स का score रहता है अगर आप 75 score कर पाऊ तो आपकी AIR 1 आ जाएगी और AIR 1 के लिए हमने reward रखा हुआ है friends 5000 रुपीज का अगर आप हमारा crash course join करते हो और AIR 1 लेके आते हो क्योंकि friends हम इतना material provide करवा देंगे कि अगर कोई भी student सच में MSC entrance की तैयारी कर रहा है honestly और वो मतलब पूरे तरीके से dedicated है तो हमने एक ऐसा platform तैयार किया हुआ है कि उसके लिए हम कोई भी कमी मैसूस नहीं होने देंगे चाह see you set and go and crack it thank you friends